गुड मॉर्निंग क्लास, कैसे हो? I hope आप सब अपने घर में अपने फैमिली के साथ बेटा खुश और स्वस्थ हो। चलो बच्चों, आज हम लोग क्या लिखना सीखेंगे, मैं आपको फिर से ए टू जेड रिपीट करा रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे जो बच्चे हैं बेटा वो स्किप कर गए हैं, बहुत सारे बच्चे जो हैं लिखना जो है भूल गए हैं, तो इसीलिए मैं इसे फिर से एक बार रिपीट कर रही हूँ कि जो बच्चे छूट गए हैं वो फिर से इसे देखकर कंप्लीट करें और फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो कल मैंने आपको ए बी सी डी लिखना सिखाया था। पहले हम लोग A B C D fill up में कंप्लीट करेंगे, उसके बाद ई एफ जी एच आज इंग्लिश में लिखेंगे। तो आप भी अपनी इंग्लिश की कॉपी में इसे कंप्लीट करोगे, ओके। तो ए के बाद हमें यहाँ क्या लिखना है, बी, और बी तो आप लोग लिखना जानते ही हो, पहले स्टैंडिंग लाइन और उसके बाद half circle, half circle, okay. C के बाद हमें डी लिखना है, स्टैंडिंग लाइन और फिर उल्टा C. A B C D. अब हमें लिखना है डी के बाद क्या आता है, तो आप सब जानते ही हो कि डी के बाद ई आता है, तो पहले हमें स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करनी है बेटा, फिर एक छोटा सा स्लीपिंग लाइन, मिडिल वाले में भी एक स्लीपिंग लाइन और लास्ट वाले लाइन में भी एक स्लीपिंग लाइन, छोटे छोटे थ्री आपको स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करने होंगे। तो ये क्या बन जाएगा, ई, ई फॉर एलिफेंट, जिसे हम लोग हाथी बोलते हैं, जो कि जंगल में रहता है। अब हमें एफ लिखना है, तो एफ भी कैसे लिखना है बेटा, पहले हमें स्टैंडिंग लाइन एक ड्रॉ करनी है, फिर रेड लाइन में एक छोटा सा स्लीपिंग लाइन और एक मिडिल लाइन में छोटा सा स्लीपिंग लाइन। ई में थ्री लाइंस ड्रॉ होते हैं और एफ में टू लाइंस ड्रॉ होते हैं, है ना। ई के बाद एफ आता है और एफ को क्या होता है, फिश, जिसे हम लोग मछली बोलते हैं। अब हमें क्या लिखना है, A B C D E F, F के बाद हमें जी लिखना है। तो पहले हमें सी जैसा आपको बनाना है बेटा, ठीक है। फिर आपको ऊपर की ओर ले जाना है, छोटा सा स्लीपिंग लाइन, फिर आपको ये मिडिल लाइन में भी एक छोटा सा स्लीपिंग लाइन और फिर नीचे की ओर एक स्टैंडिंग लाइन। तो ये आपका जी बन जाएगा। थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, बच्चे जी लिखने में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा भूल भी जाते हो, जी लिख नहीं पाते हैं। बट बेटा जो भी लेटर्स आपको लिखने में प्रॉब्लम होता है उसे आप घर में two times, three times, four times repeat करो तो आप जल्दी उसे कैच कर पाओगे, सीख पाओगे। तो जो भी आपको लगता है कि ये लिखना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है या फिर मैं नहीं लिख पा रहा हूँ, उसे आप लोग दो बार तीन बार घर में लिखने लिखते रहिएगा, तो आप बहुत जल्दी सीख जाओगे, है ना। तो ई एफ जी, जी के बाद हमें लिखना है एच। तो एच के लिए पहले हमें एक सीधी स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करनी है और इसके पास में भी एक और स्टैंडिंग लाइन, ठीक है बेटा। टू आपको स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करनी है और बीच वाला जो गैप है उसे एक छोटा सा स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करना है इस तरीके से। तो ये बन गया आपका एच, एच फॉर हेन।
A B C D E F G H. तो आपको ई एफ जी एच अपनी कॉपी में कंप्लीट करना है, ऊपर जो फिलअप दिया है उसे भी कंप्लीट करना है। ओके, चलिए नेक्स्ट चलते हैं हिंदी में। बेटा हिंदी में देखते हैं क्या है। हिंदी में बेटा आज इसे हम लोग कंप्लीट करते हैं। पहले य के बाद क्या होगा? र, तो हमने र लिखा। ल के बाद व लिखा हुआ है, व के बाद हमें तालव्य श लिखना है, जिसे मैंने आपको कल सिखाया था। तो पहले र जैसा लिखना है, ऊपर में छोटा सा एक गोल बनाना है और उसके पास में एक सीधी लाइन आपको ड्रॉ करनी है। य र ल व तालव्य श। तालव्य श के बाद आता है बेटा मूर्धन्य श। तो हम लोग को आज मूर्धन्य श लिखना है। तो मूर्धन्य श कैसे लिखोगे? जैसे आप लोग प लिखते हो या फिर मैथ्स में जैसे फोर लिखते हो वैसे ही लिखना है। पहले आपको एक सीधी लाइन ड्रॉ करनी है और फिर आपको एल के शेप में इसमें मिला लेना है। तो ये बन गया आपका प, या फिर आप इसे मैथ्स में फोर भी कह सकते हो, जैसे आप लोग फोर लिखते हो ना इस तरीके से। तो ये आपका क्या बन जाएगा? मूर्धन्य श। लेकिन मूर्धन्य श कैसे बनेगा? इसमें आपको एक और लाइन ड्रॉ करनी होगी। अगर आप इसे खाली छोड़ दोगे तो ये भी प कहलाएगा, है ना। और हमें मूर्धन्य श लिखना है, तो मूर्धन्य श के लिए आपको जो बीच में खाली जगह बचा हुआ है उसमें आपको एक और लाइन ड्रॉ करनी है, तब जाकर ये मूर्धन्य श बनेगा। बट आपको पहले प की तरह लिख लेना है, जैसे आप प फ लिखते हो ना वैसे, या फिर आप मैथ्स में कहो तो फोर, और फिर इसके बीच में आपको एक और छोटी सी टेढ़ी लाइन ड्रॉ करनी है। तो इस तरीके से आपका ये जो है मूर्धन्य श बन जाएगा। और मूर्धन्य श से क्या होता है बेटा? षटकोण, षटकोण। ओके, बाकी जो पेज है आपका होमवर्क है, इसे आप कंप्लीट करोगे। चलिए चलते हैं मैथ्स की ओर। मैथ्स में आज हम लोग क्या लिखेंगे, पहले से हम लोग कंप्लीट करते हैं। टू वन ट्वेंटी वन के बाद हमें लिखना है two two twenty two. Two three के बाद हमें क्या लिखना है? Two four twenty four. Two five twenty five के बाद हमें क्या लिखना है बेटा? टू सिक्स ट्वेंटी सिक्स। और टू सिक्स के बाद ट्वेंटी सेवन तो लिखा हुआ है। टू सेवन ट्वेंटी सेवन के बाद क्या होगा? टू एट ट्वेंटी एट। और टू नाइन तो ऑलरेडी लिखा हुआ है। अब हमें ट्वेंटी नाइन के बाद आगे लिखना है, तो ट्वेंटी नाइन के बाद क्या आता है? आप सबको तो अच्छे से काउंटिंग आती है, क्योंकि मैं जब भी ऑनलाइन क्लास में आप लोग से पूछती हूँ तो आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से आंसर देते हो। तो ट्वेंटी नाइन के बाद थ्री ज़ीरो थर्टी होगा, तो हमें थ्री ज़ीरो थर्टी लिखने के लिए पहले थ्री लिखना होगा, then zero, three zero thirty. Okay, three zero, three zero thirty. Okay, तो आपको भी इस तरह से अपनी मैथ्स की कॉपी में लिखना है three zero thirty, three zero thirty. तो पहले आप इसे फिलअप को कंप्लीट करोगे और उसके बाद फिर आप भी कॉपी में थर्टी लिखोगे। Okay, that's all for today. Tata, bye bye and take care.